नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आरके क्लासेस में। महात्मा गांधी और राष्ट्रीय आंदोलन में आज हम लोग करने वाले हैं भाग तीन। इससे पहले कुल हम लोगों ने दो पार्ट कवर कर लिया है और सभी का पीडीएफ जो है टेलीग्राम पर आपको मिल जाएगा। साथ ही इस लेक्चर का भी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा। पीटी के बाद हम लोग जल्द ही मेंस के लिए भी स्टार्ट करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का अपना टॉपिक है सांप्रदायिक पंचाट व पूना पैक्ट। कहता है 16 अगस्त 1932 को जॉर्ज पंचम ने सांप्रदायिक पंचाट की घोषणा कर दी, जिसके तहत दलित वर्ग को पृथक निर्वाचन प्रदान किया गया था। ध्यान रखिएगा, सांप्रदायिक पंचाट के अंतर्गत क्या किया गया तो दलित को जो है अलग से निर्वाचन प्रदान कर दिया गया। और इसके विरोध में गांधी जी ने पूना के यरवदा जेल में आमरण अनशन शुरू किया था। ध्यान रखिएगा, पूना का यरवदा जेल, यरवदा जेल कहाँ पर है? पूना में। और यहीं पर गांधी जी ने आमरण अनशन शुरू कर दिया था। आगे कहता है कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, मदन मोहन मालवीय, पुरुषोत्तम दास टंडन एवं सी राजगोपालाचारी के प्रयास से गांधी और अंबेडकर के मध्य समझौता हुआ था। सवाल पूछा गया है, ध्यान रखना इस चीज़ को। गांधी और अंबेडकर के मध्य जो समझौता कराने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी मदन मोहन मालवीय, सी राजगोपालाचारी, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, पुरुषोत्तम दास टंडन। बात करें पूना पैक्ट की तो क्या था देखिए, 26 सितंबर 1932 को हुआ था। 1932 ध्यान रखिएगा, 26 सितंबर 1932 गांधी व अंबेडकर के बीच। ध्यान रखना है पूना पैक्ट किसके बीच हुआ था? गांधी व अंबेडकर के बीच। ये पूना पैक्ट हुआ क्यों? तो देखिए, दलित के लिए पृथक निर्वाचन प्रणाली जो कि घोषणा की गई थी अंग्रेजों के द्वारा, इसको समाप्त कर दिया गया इस पैक्ट के तहत, इस संधि के तहत। साथ ही प्रांतीय विधानमंडल में आरक्षित सीटों की संख्या को इकहत्तर से बढ़ा करके 148 कर दिया गया था। और केंद्रीय विधानमंडल में 18% सीट जो है ये दलितों हेतु आरक्षित कर दी गई थी। इन सभी मुद्दों पर गांधी जी और अंबेडकर के बीच में सुलह बनी थी। कहता है 1932 में गांधी जी ने हरिजन सेवक संघ की स्थापना की थी। ध्यान रखिएगा, बहुत बार पूछा गया हरिजन सेवक संघ की स्थापना किसने की थी? महात्मा गांधी ने। कब? 1932 में। तथा जनवरी 1933 में हरिजन नामक समा जो साप्ताहिक समाचार पत्र इसका प्रकाशन भी किया था। ध्यान रखिएगा, हरिजन जो समाचार पत्र था ये साप्ताहिक था, गांधी जी ने स्टार्ट किया था। कहता है दलितों को हरिजन नाम सर्वप्रथम महात्मा गांधी द्वारा ही दिया गया था। इंपॉर्टेंट है। अंबेडकर ने कहा था महात्मा गांधी क्षणिक भूत की भांति धूल उठाते हैं लेकिन अस्तर नहीं उठाते। यह कथन किसका है? बी आर अंबेडकर का। ध्यान रखिएगा, सारा लाइन पूछा हुआ किसी न किसी एग्जाम में। कहता है सुभाष चंद्र बोस एवं विट्ठल भाई पटेल ने गांधी जी को असफल राजनीतिक व्यक्ति घोषित कर दिया। 1936 में गांधी जी ने कांग्रेस की सदस्यता से त्यागपत्र दिया तथा सक्रिय राजनीति से संन्यास की घोषणा कर दी।
देखेंगे कांग्रेस त्रिपुरी संकट क्या है, तो देखिए कहता है 1938 से कांग्रेस के हरिपुरा अधिवेशन की अध्यक्षता सुभाष चंद्र बोस ने की थी। हरिपुरा ध्यान रखना है गुजरात में है। इसी अधिवेशन में सुभाष चंद्र बोस ने जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में राष्ट्रीय योजना समिति की स्थापना की थी। ध्यान रखिएगा, राष्ट्रीय योजना समिति जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में। बात करें त्रिपुरी अधिवेशन 1939 की, तो जबलपुर मध्य प्रदेश। सुभाष चंद्र बोस लगातार जो है ये दूसरी बार अध्यक्ष बनना चाहते थे, जिस कारण मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने अपना नाम वापस ले लिया। गांधी जी ने अपनी तरफ से पट्टाभी सीतारमैया को अध्यक्ष पद हेतु चुनाव में खड़ा किया था। सुभाष चंद्र बोस ने पट्टाभी सीतारमैया को पराजित किया और लगातार दूसरी बार कांग्रेस के अध्यक्ष बने। इस बात पर गांधी जी ने पट्टाभी की हार को अपनी हार बताया था और इस चलते जो है बोस ने कांग्रेस कार्यकारिणी की नियुक्ति की जिम्मा गांधी जी को सौंप दिया। साथ ही जो है अध्यक्ष पद से इन्होंने त्यागपत्र दे दिया था। सुभाष चंद्र बोस बनना चाहते थे तो मौलाना अबुल कलाम ने अपना नाम वापस ले लिया। फिर गांधी जी ने पट्टाभी सीतारमैया को खड़ा किया, लेकिन जीते सुभाष चंद्र बोस। पट्टाभी की हार को गांधी जी ने अपनी हार बताया। इस बात से काफ़ी दुख होकर गांधी सुभाष चंद्र बोस ने त्यागपत्र दे दिया था। कहता है बोस के पद छोड़ने के बाद डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कांग्रेस के अध्यक्ष बने। मई उन्नीस सौ उनतालीस में सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की और 1941 में सुभाष चंद्र बोस मौलवी के वेश में देश से बाहर निकल गए। काबुल से ये मास्को पहुंचे, फिर मास्को से बर्लिन पहुंचे थे। ध्यान रखिएगा, सुभाष चंद्र बोस बर्लिन में हिटलर से मिले। हिटलर ने बोस को नेताजी की उपाधि दी थी। इंपॉर्टेंट है, पूछा हुआ क्वेश्चन है, ध्यान रखना है। कहता है कि बर्लिन में सुभाष चंद्र बोस ने फ्री इंडिया सेंटर की स्थापना की थी। ध्यान रखिएगा, सुभाष चंद्र बोस ने फ्री इंडिया सेंटर की स्थापना कहाँ की थी? बर्लिन में। जुलाई 1943 में सुभाष हिटलर की यू बोट में बैठकर सुभाष चंद्र बोस जो हैं ये जापान पहुंच गए थे। स्प्रिंगिंग टाइगर ह्यूटो ह्यूज टोए ह्यूज टोए द्वारा लिखित सुभाष चंद्र बोस की जो है जीवनी है। ध्यान रखना है, स्प्रिंग टाइगर पूछा हुआ क्वेश्चन है। बात करेंगे अगस्त प्रस्ताव की, तो देखिए मार्च 1940 से रामगढ़ बिहार में कांग्रेस का वार्षिक अधिवेशन हुआ। इस अधिवेशन की अध्यक्षता जो है अबुल कलाम आज़ाद ने की थी। ध्यान रखना है। कहता है इसमें क्या प्रस्ताव थे, तो यदि ब्रिटिश सरकार केंद्र में अंतरिम सरकार का गठन करे तो कांग्रेस द्वितीय विश्व युद्ध में सरकार का सहयोग कर सकती है। वायसराय लिनलिथगो ने अंतरिम सरकार के गठन की मांग को ठुकरा दिया।
एक अन्य वैकल्पिक प्रस्ताव रखा जिसे अगस्त प्रस्ताव कहते हैं, और ये प्रस्ताव जो है पूरी तरह से फेल रहा था। क्या था प्रस्ताव? तो कहता है कि डोमिनियन स्टेट्स का दर्जा दिया जाएगा, युद्ध के बाद संविधान निर्मात्री संस्था का गठन किया जाएगा, वायसराय की कार्यकारिणी में भारतीय सदस्यों की संख्या में वृद्धि की जाएगी। डोमिनियन स्टेट्स के प्रस्ताव को जवाहरलाल नेहरू ने जंग लगी कील कहा था। ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। किसने कहा था डोमिनियन स्टेट्स के प्रस्ताव को जंग लगी कील? जवाहरलाल नेहरू ने। साथ ही यह भी कहा गया था कि अल्पसंख्यकों के हितों हेतु पूर्ण संरक्षण दिए जाएंगे। मार्च 1940 में मुस्लिम लीग के लाहौर अधिवेशन में मोहम्मद अली जिन्ना ने पहली बार पृथक मुस्लिम राज्य के निर्माण की बात कही थी। इस प्रस्ताव में पाकिस्तान शब्द का प्रयोग नहीं किया गया था। भारतीय राष्ट्रीय प्रेस ने इसे पाकिस्तान प्रस्ताव का नाम दिया था। ध्यान रखना है, पृथक मुस्लिम राज्य के निर्माण की बात कब की गई थी? तो लाहौर अधिवेशन में। किसके द्वारा? मोहम्मद अली जिन्ना के द्वारा, मुस्लिम लीग ने 1940 में। कहता है कि तीसरे गोलमेज सम्मेलन के दौरान चौधरी रहमत अली ने पृथक पाकिस्तान की बात कही थी। ध्यान रखिएगा, साथ ही पर्चा जारी किया था, अभी नहीं तो कभी नहीं। पाकिस्तान की बात किसने की थी? चौधरी रहमत अली ने। बात करेंगे अब व्यक्तिगत सत्याग्रह की तरफ। तो कहता है गांधी जी ने व्यक्तिगत सत्याग्रह चलाने का आह्वान किया। प्रथम सत्याग्रही के रूप में विनोबा भावे चुने गए, जो कि 17 अक्टूबर 1940 को विनोबा भावे ने पवनार वर्धा से सत्याग्रह शुरू किया था। ध्यान रखिएगा, कहाँ से शुरू किया था? पवनार वर्धा से। दूसरे सत्याग्रही के रूप में जवाहरलाल नेहरू को चुना गया। व्यक्तिगत सत्याग्रह को दिल्ली चलो आंदोलन भी कहा जाता है। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। बात करें क्रिप्स मिशन 1942, द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान मित्र राष्ट्रों रूस फ्रांस ने ब्रिटेन पर भारत से सहायता लेने हेतु दबाव बनाया। इस समय बात करें तो ब्रिटिश का जो प्रधानमंत्री था विंस्टन चर्चिल था, अमेरिकी राष्ट्रपति रूजवेल्ट था। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। ब्रिटेन का प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल, अमेरिका का राष्ट्रपति रूजवेल्ट था। कहता है चर्चिल ने भारत में राजनीतिक गति विरोध को समाप्त करने हेतु लेबर पार्टी के स्टेफर्ड क्रिप्स के नेतृत्व में एक आयोग भारत भेजा और ये मार्च 1942 में आयोग जो है भारत आया था। ध्यान रखिएगा कब आया था? मार्च 1942 में। क्रिप्स मिशन ने भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का समर्थन किया और कहा जितनी जल्दी हो स्वशासन प्रदान किया जाएगा। इसकी कुछ शर्तें भी थी। क्या क्या देखिए, भारत को डोमिनियन स्टेट्स का दर्जा। आगे क्रिप्स मिशन ने कहा कि भारतीय संघ की स्थापना, यह संघ विदेशी मामलों से स्वतंत्र होगा। युद्ध समाप्ति के बाद नए संविधान के निर्माण हेतु संविधान निर्मात्री परिषद का गठन किया जाएगा, जिसमें कि ब्रिटिश भारत व विदेशी रियासतों के प्रतिनिधि शामिल होंगे। इसने यह भी जोड़ा कि जो प्रांत भारतीय संघ में शामिल नहीं होना चाहते वे पृथक संविधान का निर्माण करेंगे। अल्पसंख्यकों के हितों की पूर्ण सुरक्षा की जाएगी। क्रिप्स मिशन ने भारत के विभाजन की बात मान ली।
साथ ही कहा कि कार्यकारी परिषद का गठन होगा जिसमें भारतीय जनता के मुख्य वर्ग शामिल होंगे। जवाहरलाल नेहरू ने इसके प्रस्ताव को पढ़कर कहा कि मेरे दोस्त क्रिप्स शैतान के वकील बनकर आए हैं। ध्यान रखिएगा, गांधी जी ने इस मिशन को पोस्ट डेटेड चेक कहा। पंडित नेहरू ने क्रिप्स मिशन को दिवालिया बैंक का चेक कहा था। ध्यान रखिएगा, ये सारा क्वेश्चन जो पूछा गया है आपसे। जब क्रिप्स मिशन फेल हो गया तो भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हुआ था। कहता है कि क्रिप्स मिशन की असफलता, युद्ध की आड़ में सरकार ने शांतिपूर्ण भारतीय राजनीतिक गतिविधियों पर रोक लगा दी थी। क्रिप्स मिशन के लौटने के बाद कांग्रेस कार्य समिति हेतु एक प्रस्ताव तैयार किया गया। साथ ही प्रस्ताव नहीं स्वीकार करने पर गांधी जी ने कांग्रेस को चुनौती दी थी कि मैं देश की बालू से ही कांग्रेस से बड़ा आंदोलन खड़ा कर दूंगा। ये सवाल पूछा गया है, ध्यान रखिएगा किसने कहा था। कांग्रेस कार्य समिति की वर्धा महाराष्ट्र बैठक में इस प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया गया। अखिल भारतीय कांग्रेस समिति बैठक की बात करें तो 8 अगस्त 1942 को स्टार्ट हुआ था। इसके अध्यक्ष मौलाना अबुल कलाम आज़ाद थे और जगह था ग्वालिया टैंक मुंबई मैदान। बैठक में अंग्रेजों भारत छोड़ो का प्रस्ताव जवाहरलाल नेहरू ने पारित किया था। 8 अगस्त 1942 को गांधी जी ने जनता को संबोधित करते हुए करो या मरो का नारा भी दिया था। कहता है वायसराय लॉर्ड लिनलिथगो ने ऑपरेशन जीरो आवर के तहत उन्नीस सौ नौ अगस्त 1942 को सभी बड़े नेताओं को गिरफ्तार कर लिया था। कुछ नेता हैं, उनकी गिरफ्तारी का स्थान पूछता है। जैसे बात करें गांधी जी, कस्तूरबा, सरोजिनी नायडू, महादेव देसाई, इन सभी को आगा खां पैलेस पूना में रखा गया था। जवाहरलाल नेहरू, पट्टाभि सीतारमैया, आचार्य कृपलानी, इन्हें गिरफ्तार करके अहमदनगर जेल में रखा गया था। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को गिरफ्तार करके बांकीपुर जेल पटना में रखा गया था। जयप्रकाश नारायण को हजारीबाग जेल में रखा गया था और जयप्रकाश नारायण जेल तोड़कर ये नेपाल चले गए। वहाँ पर आज़ाद अष्टा का गठन किया और छापामार युद्ध करके आंदोलन का संचालन किया। इसके अलावा कहता है कि राम मनोहर लोहिया, अरुणा आसफ अली इत्यादि ने भूमिगत होकर आंदोलन का संचालन किया था। कहता है कि उषा मेहता व राम मनोहर लोहिया ने मुंबई में भूमिगत रेडियो स्टेशन की स्थापना की और आंदोलन का संचालन किया। सुभाष चंद्र बोस ने बर्लिन रेडियो से बोलते हुए इस आंदोलन को अहिंसक गोरिल्ला युद्ध की संज्ञा दी थी। बात करें आंदोलन का स्वरूप तो कहता है कि समस्त नेताओं के गिरफ्तार किए जाने के कारण कोई नेता नहीं बचा, इसलिए इसे नेतृत्वविहीन आंदोलन भी कहा जाता है। ध्यान रखिए, सवाल हमसे पूछ सकता है निम्न में से किस आंदोलन को नेतृत्वविहीन आंदोलन कहते हैं? 1942 भारत छोड़ो आंदोलन। सुनियोजित कार्यक्रम तय नहीं था, इसलिए इसे अनियोजित आंदोलन भी कहा जाता है। अगस्त में प्रारंभ हुआ, इसलिए इसको नाम अगस्त क्रांति भी है। अहमदाबाद के मिलों में तीन माह तक हड़ताल मजदूरों ने कर दिया, अतः इसे भारत का स्टालिनग्राद भी कहा जाता है।
कटक उड़ीसा में इस आंदोलन के दौरान रक्त वाहिनी का गठन किया गया था। नेता या कांग्रेस नेता सी राजगोपालाचारी ने इस आंदोलन का समर्थन नहीं किया था, जबकि वह सरकार को युद्ध में सहयोग देने के पक्ष में थे। ध्यान रखिएगा, 1942 का जो समर्थन नहीं किया था किसने? सी राजगोपालाचारी ने। कहता है कि इस आंदोलन के दौरान देश में कई अनेक समानांतर जगहों पर सरकार स्थापित की गई। जैसे बात करें बलिया यूपी में चीतू पांडे के नेतृत्व में, तामलुक मिदनापुर पश्चिम बंगाल सतीश सामंत, कोरावाट उड़ीसा में लक्ष्मण नायक, सतारा why we Chauhan, Nana Patil, इन सभी जगहों पर स्वतंत्र सरकार की स्थापना कर दी गई थी। पैरेलल गवर्नमेंट यहाँ पर बना दिया गया था। बात करेंगे वेवेल योजना का, तो कहता है जून 1945 में वायसराय वेवेल ने कांग्रेस के समस्त नेताओं को जेल से रिहा कर दिया और 1945 में वेवेल योजना प्रस्तुत किया गया। इसमें था कि वायसराय की कार्यकारी परिषद का पुनर्गठन किया जाएगा, जिसमें हिंदू मुस्लिम सदस्यों की संख्या बराबर होगी। गवर्नर जनरल का वीटो अधिकार पर कड़ाई की जाएगी, अर्थात अनावश्यक प्रयोग नहीं किया जाएगा। भारत में ब्रिटेन के व्यापारिक व आर्थिक हितों के संरक्षण हेतु एक उच्चायुक्त की नियुक्ति भी की जाएगी। वेवेल योजना पर विचार करने हेतु शिमला सम्मेलन का आयोजन किया गया। ध्यान रखिए, शिमला सम्मेलन की बात करें तो मुस्लिम लीग की ओर से मोहम्मद अली जिन्ना थे, कांग्रेस की ओर से मौलाना अबुल कलाम आज़ाद थे। इस सम्मेलन को आज़ाद ने जल विभाजन की संज्ञा दी थी। विश्व हिंदू परिषद का तर्क था कि 25 करोड़ हिंदुओं के मुकाबले 9 करोड़ मुसलमानों को समान प्रतिनिधित्व क्यों दिया जाए। इन्हीं सब मुद्दों पर शिमला सम्मेलन जो है ये असफल हो गया, साथ ही वेवेल योजना को निरस्त कर दिया गया। बात करेंगे आज़ाद हिंद फौज की, तो सुभाष चंद्र बोस कलकत्ता में नज़रबंद थे, मौलवी के रूप में ये भाग निकले। जियाउद्दीन पठान के वेश में ये पेशावर से काबुल तक पहुँचे थे। कहता है कि काबुल से ओरलैंडो मैसोट्टा मोशोहा नामक इटालियन के रूप में ये पासपोर्ट बनवाकर रूस पहुँचे। चूँकि रूस उस समय मित्र राष्ट्र में शामिल हो गया, बोस ने रूस से जर्मनी पहुँचे और हिटलर से मिले। हिटलर ने बोस को नेताजी की उपाधि दी थी। जर्मनी में नेताजी ने फ्री इंडिया सेंटर की स्थापना की तथा आज़ाद हिंद तथा जय हिंद का नारा दिया था। फरवरी में ये हिटलर की यू बोट नामक जहाज पनडुब्बी से जापान रवाना हुए थे। आगे कहता है कैप्टन मोहन सिंह ने जापानी मेजर फुजिवारा से प्रभावित होकर आज़ाद हिंद फौज का गठन किया था।
मार्च 1942 में रास बिहारी बोस ने टोक्यो में इंडियन इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना की थी। ध्यान रखिएगा, इंडियन इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना किसने की थी? रास बिहारी बोस ने। वहीं कहता है कि जून 1943 में इंडियन इंडिपेंडेंस लीग व आज़ाद हिंद फौज का नेतृत्व सुभाष चंद्र बोस को दे दिया गया था। नेताजी ने दिल्ली चलो का नारा दिया था। अक्टूबर 1943 में नेताजी ने सिंगापुर में अस्थायी भारत सरकार का गठन किया। जापान व जर्मनी ने इस सरकार को मान्यता प्रदान की थी। बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा कि किन देशों ने नेताजी द्वारा स्थापित अस्थायी सरकार को मान्यता दी थी, जर्मनी एवं जापान ने। इसी सरकार में एस सी चटर्जी वित्त मंत्री, एम ए अय्यर प्रचार मंत्री भी रहे थे। कहता है आगे कहता है कि आज़ाद हिंद फौज ने तीन ब्रिगेड का गठन किया था, Subhash brigade, Jawaharlal Nehru brigade, Gandhi brigade. Rani Lakshmibai के नाम पर रानी झांसी रेजिमेंट का भी निर्माण किया था। मलेशिया में सैनिकों का आह्वान करते हुए नेताजी ने कहा, तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। तो आज हम लोग यहीं तक रखते हैं। उम्मीद है कि अच्छे से आपका रिवीजन हुआ होगा। जल्दी मिलेंगे अगले लेक्चर में। धन्यवाद।